बहुत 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 है अब माला ले रहा है तो फिर मंगल सुत्र का है यहाँ मेरी जेद में है अब तो ठीक है ना चलो चलो बाकी के पैसे दो चाय पीने के लिए हो गई बहुत खुश्र जगह है एक बार अपनी पत्नी को लेकर आऊँगा बेटा हमें लेने के लिए मताब पिक अप करने के लिए कार कब आएगी कार आएगी कार नहीं पंडिट जी ओपन वेन में जा रहे हैं ओपन वेन में जा रहे हैं क्या पंडिट जी नमस्ते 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 टाइम प्ले? टाइम ना, आपको कौन सा टाइम पसंद है? साड़े साथ? साड़े साथ ही है, साड़े साथ ही है. पंडित जी, आप इससे बातें क्यों कर रहे हो? बेटा, हम एक शुबकार के लिए जा रहे हैं, और ये शराप पीकर मेरे उपर गिर रहा है. पंडित जी, आपको तो उल्टी आ रहे हैं, मुझे तो उल्टी आ रहे हैं, मुझे तो उल्टी आ रहे हैं, मुझे तो उल्टी आ रहे हैं, लगता हैं, बेट कर रहे हैं, पंडित जी, आप इन बेकार की कामों में क्यों पड़ रहे हो, उससे छोड़िए और वैन आ गई है, छलो चलते हैं वे ना गई रुका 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 चलू चलू बे चलू elbow ये जब दो ठीक है आर्म लेकर कहा जा रहा हूँ तू इसी तरह पीता रहा तो, अगले अमावस तक तू उपर चला जाएगा, तब तेरे गले में आकर यहाँ डाल दूगा, नलाइक, इसके शादी है, मैं ही कराने वाला हूँ, पेलमेंट की बाद पहले ही हो गई है, पेलमेंट की बाद हो गई है, अच्छा, जनम कुंडली म मिला ली है, सारे ग्रह एके इस्थान पर बैठे हैं, बहुत अच्छी है, मैंने इसके नहीं, तुमारे बारे दूगा, आप इससे बाते क्यों कर रहे हो, आप ज़रा चूप रही है, बरदर, ने नी, सिश्टल, सिश्टल, माफ करना, इस से तो शराबी ही बेतर है, नलाइ पढ़ा लिका शराबी है, तभी इंग्लिश में सौरी बोल रहा है, बेठा, तुमारी ये गाड़ी गाउं कब तक पहुचेगी, इस पहाड के चार चक्कर लगाने के बाद गाव आ जाएगा, क्या का चार चक्कर, यहां तो बैटना ही मुश्किल हो रहा है, इतना शराब पीकर के बद्बू पहला रखी है, ए मैन, गो बैक, बेहन जी, यू कम फारवर्ड, मैं सिर रख लेता हूं, अच्छा लग रहा है, बेटा रवी, बोलिए पंडिजी, मुझे लग रहा है कि शायद मैने पेमिंट कम मांग ली है, थोड़ी बढ़ा कर दोगे तो अच्छा हाँ, देखता हूं, जल्दी चलिए, थोड़ी तेर में तुम ही उपड़ चले जाओगे, वहां पे बढ़ा के देंगे, ठीक है, कम, कम ओन, अब धीरे-धीरे मुझे भी ए खुश्बू अच्छी लगने लगी है, कहीं मैं भी शरावी ना बन जाओं, ए प्रभू, क्या न पंडित के साथ क्यों आया है, जरा रुकिये, मैं बताता हूं, बेटे ने कहा कि वो एक लड़की से शादी करना चाहता है, इस गाओ में कोई भी पंडित आने के लिए तैयार नहीं था, मुझे बलाया तो मैं आ गया हूँ, बेटा, ये तुमारे पिता जी है, हाँ, ये मे ये यहाँ पर हार लेकर खड़ा है, अब इसे और मैं क्या समझा हूँ, बेटा, तुमारे पिता जी किसी श्राब की बात कर रहे है, मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा, पंडित जी, किसी जमाने में इस गाओं के लोगों की गलती और कुछ लोगों के मौत के कारण, इस भूत आत्मा की डर से यहाँ पर जी रहे हैं, यही कारण है, बेटा, आइस्ता, जैसे जैसे तुम यह सब बता रहे हो, वैसे वैसे मेरा रेट बढ़ता जा रहा है, भूत को भगाने का एक अमाउंट, आत्मा को भगाने का एक अमाउंट, और फिर इस अमाउंट से एक इसए गाव मेरे बाप जादी होई, उसी गाव मेरी भी शादी होगी, आप चिंता मत कीजिए, उसके बाद मैं अपने बीबी को शहर ले जाऊंगा। बेटा तुम तो शहर चले जाओगे मैं कहां जाओंगा बाबुजी हमारी शादी के लिए बस आपका आशिर्वाज चाहिए बस इतना ही बेटा तुम जो मंगल सुत्र मेरी बेटी को पहनाना चाहते हो क्या वो उसे पहनने के लिए राजी है उसकी मंजुरी चाहिए ना इतन साथ ही माना है मैं ऐसे ही अपनी जिन्दगी बिता दूंगे मुझे भूल जाओ अरे पागल मैं भी तुम्हारे और इन गाउवालों की तरह यहाँ पर रहता तो तुम लोगों की बातों को मान लेता लेकिन मैं पड़ा लिखा हूँ इसलिए तुम लोगों की बातों में मैं कभी नहीं आऊंगा शादी होते ही हम लोग बड़ों का आशिर्वाद लेकर ये गाउं छोड़कर चले जाएंगे तुम इन फालतों की बातों पर जरा भी विश्वास मत करो मैं सब ठीक कर दूँगा ठीक है रवी पर हमारे सुहागराद यहां नहीं होनी चाहिए रवी अरे पागल मैं कहए रहाओ कि हम यहां एक राद भी नहीं रुकेंगे और तुम सुहागराद की बात कर रही हो जाओ पहले जाकर अपने माता-पिता को राजी करो ठीक है पंड़ जी तेरी बदबुत से यह दिया भुच जाएगा, चंदुरट मुँ बन कर, मंत्र भी नहीं बोलने दे रहा है सब लोग मंगल सुत्र को चूँ करके आशिरवाद दीजे सब चुप क्यों है आशिरवाद दीजे पंडिजी आप नहीं जानते, यहां इस शादी से कोई भी खुछ नहीं है ये अपनी खुशी के लिए शादी कर दा भाए है हम इसके माता पिता हैं इसी लिए अपना फर्ज निभा रहे हैं आपने अपना फर्ज निभा दिया अब मुझे भी अपना फर्द निमाना है, बेटा, मंगल सुत्र उठाओ, बधु के गले में पहनाओ, सब देख क्या रहो, सब लोग नौ दमपति को मन से आशरवाद दीजिए, चलिए दीजिए आशरवाद, डालिए डालिए, फूल डालिए, रभी जैसा तुमने चाहा था, वैसे ही मन पसंद लड़की के साथ तुमारी शादी हो गई, अब जाकर के आशरवाद लो, जाओ, जाओ, आशरवाद दीजिए, सदा सुखी रहो, बेटा, तुमने गाउवालों के खिलाफ जाकर शादी कर ली है, अब तुम दोनों शहर जाक अपना जीवन खुशी से बिताओ, बेटा, तुमने अपने मन की बात कर ली, मेरी बात का बुरा मत पानना, आज ग्रेट ठीक नहीं है, और दिनवी अच्छा नहीं है, आज के दिन नो विभाजतों को घर से नहीं जाना चाहिए, रात होने वाली है, कल सुभा चले जाना ब जाहिए, आज की रात यहीं रुक कर, कल सुभा चले जाना, बेन जी, जल्दबाजी में सुहाग रात की तयारी मत करने लगना, बस दूद और फल दे दीजे, वही ठीक रहेगा, आचा तो मैं चाहूंगा, जी, पंडी जी, ये लिजी, मुझे लगा वेट होगा, लेकिन य इसे कटे रहना, अभी मैं चलता हूँ, मैं पी मेरिड लाइए, मेरे लिए दूद क्यों लेकर आई हो, ये तो रसम है, इसे पंडी जी ने कहा था, कि आपके पीने के बाद, ये मुझे दे दे ना, मैं पी लूँगी, ठीक है ना, ये पी लीजिए, मैं प्रूँछी, टार है हा, है है, समन्लो कर दो, कर दो दो यही हमारा टार्गेट है समझें यार यह क्या हाह सारे लोग यहां सडक POR K just हालो मैं आपसे पूछ रहा हूं यह क्या है यहां सारे लोग सडक पर क्यों लेटे हो और आ माने इन लोगों को यह राज बता को यहां को हम लोगाओं मैं नहीं जाते हैं मेरी बस समझे है योगी ये लोग बार से आए हैं ठीक है अरे हमें बताईए ना हम आप से ही पूछ रहे हैं उची आवाद में क्यों बोल रहे हैं तुम लोग हमारे गाउं में आए हो हमारे गाउं के बारे में नहीं जानते पहले ये बताओ तुम लोग आखिर यहां क्यों आए हो हमें पता चला है कि यहाँ के जो लोग है वो बहुत ही वीचितर जीवन जीते हैं उसी के बारे में जानने के लिए हम यहाँ पर आए हैं उसे पहले तुम लोग यहाँ से जिन्दा वापत नहीं जाओगे अरी यहाँ क्या बोल रहा है जो कहने है कहने दो इसे हम यहां जिसलिए आये हैं उस काम को पूरा किये बिना हम लोग यहां से नहीं जाने वाले तो क्या हम इनकी तरह सड़क पर सोजए यही एक रास्ता है तो फिर क्या सोच रहे हो सब लोग यहीं सोजाते हैं सुबा ओड़ पर चले जाएंगे चलो अरह यह क्या कर रहां जाएंगे बाई तमन्ना तमन्ना पूर्च रेस्ट्रूम जानाया ज़र आसाथ चलो मुझे क्यों बता रही है मेरे सिर में दर्ध है एक काम करो विश्णू को लेकर जाओ विश्णू विश्णू क्या है जागो ना मुझे अर्जेंटली रेस्ट्रूम जानाया तो उन्हें लेकर जाओ ना मैंने उन्हें बोला पर वो अल्रेडी डर से नहीं जाना चाहा रही है अच्छा चलो चलो तुमने बैटरी डाली है ना? यहां डाली तो थी समल कर अरे अब जल रही है यहां आते ही अचानक जल गई हो सकता है कोई लूज कनेक्शन होगा शे ऐसी बात नहीं है तुम लो और जाओ तुम भी साथ चलो ना? मैं यहां पर ख़ड़ा हूं तुम जाओ ना? जाओ जाओ नहीं टॉर्च नहीं बाटरी वहां पर नहीं जली और यहां पर जलने लगी कुछ समझ में नहीं आ रहा है अखिर बात क्या है कुछ तो गड़बर है पता लगाना पड़ेगा अब चलें? चलो आओ यह क्या यह फिर से बंद हो गई हो सकता है बैटरी वीक हो गई होगी देखो अब जल रही है अगर बैटरी वीक होती तो कैसे जलती मुझे सब समझ में आ गया है तुम लोग जल्दी से यहां आओ अरे जल्दी आओ जल्दी आओ इचलो अहां यह क्या हुआ था यह क्या हुआ यह देखो अभी टार्च आफ है यह देखो अब जल रही है अब देखो थोल पीचेड़ो यह क्या बताना चाहा रहा है तुम क्या वात है क्या हुआ है विश्वास नहीं हो रहे ना एक मिनट रुको यह देखो अब यह जल गई सबी लोग अपने मोबैल की लाइट आन करो, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, हाँ ठीक है ओफ हो गई, अब यहाँ लेकर आओ देख लिए, ज़रूर इस गाओं में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हम यहाँ से चले जाना चाहिए, मेरी बात मनो हम पहले यह प्रोजेक्ट पूरा करेंगे, उसके बाद ही यहाँ से जाएंगे इस गाओं में ऐसा क्या है, यह हमें जानना ही है ए चलो अब, चलो ए प्रेम यह उड़िया भाई, सो मत, देख यहाँ कोई भी नहीं है हाँ यहाँ कोई भी नहीं है सबको जगाओ यह मारिया, चलो चलते हैं, चलो बेट कॉफी यहाँ कहाँ से बेट कॉफी मिलेगी, चलो अच्छा है ना एई, यहाँ एक दुकार है अरे देखो या, चाय पीते, सलो मुझे तो बहुत ही भूक लगी है चाय के लिए कहो सोच कर रहे हो, वो सब तो ठीक है पहले यह बताओ, तुम लोग हो कौन और यहाँ पर आखिर क्यू आए हो क्या, सारी बात बताएंगे तब ही चाय देंगे चाय तो दूर की बात है, हम तो पानी भी नहीं देंगे हमारे गाओं वाले राजी होंगे तब ही देंगे यार, यह क्या बात है, समझ में नहीं आ रहा है यही है क्या यही हमारे गाओं के बढ़के है बढ़के मतलब? बढ़के का मतलब, हमारा भला बुरा सब यही देखते हैं हमारी बीमारी का इलाज करते हैं इनके मर्दी के बिना हमारे गाउं में कुछ भी नहीं होता है ये सब छोड़ो, पहले ये बताओ, ये कौन है और यहां क्यों आए है सर, हम सब कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं है अलग-अलग गाउं के बारे में जानकारी हासिल करके कॉलेज में प्रोडेक्ट रिपोर्ट सब्मिट करनी है इसलिए हम यहां पर आए है सुनिए, हमें पता चला है कि इस गाउं में भूत प्रेत का साया है रहसी के बारे में जानना है तो एक काम करो, पहले ये फैस्टा कर लो तुम में सबसे पहले जान कौन देगा अरे, अब क्या करेंगे सर, आप ये क्या कह रहे हैं क्या सर्वर जैसे आय हो, वैसे ही भाग जाओ मैंने काना जाओ, मेरी बात समझ में आई एक पल भी यहां मत रुकना समझे हम लोग अपनी सभी भावनाओं को कुचल कर यहां जी रहे हैं तुम अपनी एक चौँप के लिए अपनी जान कमा कर अरे खौँप का नाम, बदनाम करना चाहते हो, क्या दाता जी, बड़ी मुश्किल से हम यहां आए हैं तो? बस एक दिन यहां पर रुकर वाव में जो मंडब है उसमें रात गुचारो, सुबह होते ही चले जाना ठीक है दादा जी हां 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 है इन्हे खाने के लिए कोजदे दो ला करके ठीक है ठीक है चलो हे बढ़के का मतलब क्या होता है अर्ली मॉनिंग यार हे तुने परेशान क्यों कर रहा है भाग यहां से पागल कहीं का बच्चो तुम लोग बेटो मैं चाय बना कर लाता हूँ ठीक है ऐसे हालात में हम बस आज की रात ही यहां पर रुखने वाले हैं ऐसे में अपने रिसर्च कैसे करेंगे क्या कोई बता सकता है सोनो हम लोगों को कुछ भी करके यहां बर रहना ही होगा या फिर उसे अपनी तरफ करके या फिर लोगों को उसके खिलाफ खड़ा करना होगा इसमें से कुछ होगा तभी हम यहां रह सकते हैं क्या हाँ रेखा हम यहां तभी रह सकते हैं ओके गाइस, अब हम सोजाते हैं, सुबह उठकर बात करेंगे हाँ, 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 चलो, के अब है, रिका यह किसे लिए सिग्रल दे रहा है, क्या हुआ, तुम्हे नीन नहीं आ रही है, क्या यह भी उठकर बैड़ गई, अरो, रूई और आग पास पास है, खत्रा हो सकता है दस फिट दूरो तब भी खत्रा ही है, रेखा, ऐसे ही बैठे रहेंगे क्या तुम जाकर सोजाओ रुको, रुको, कोई गल्ती मत करना, मैं तुम लोगे हाँ जोड़ता हूँ, अगर मैं यह नहीं आता ना, तो बहुत बड़े गल्ती हो जाते हेलो मिस्टर, तुम जैसा सोच रहे हो, वैसे हम नहीं है, हमें हमारी लिमेट्स पता है, उसे कभी पार नहीं करेंगे हाँ, तुम नशे में हो, जाओ यहां से, जो नशे में होता है, वही सच बोलता है, जादक हमारे गाउं की बात है, यहां सेवास अपराव है, अगर कोई उसका पालन नहीं करता है, तो उत्रा उसे खत्म कर देती है, भाया, आपके गाउं में चुमा देने वाली नहीं है क् इस गाउं के लोगों के मन में मोद का डर है, इसलिए सैवास को पाप संभधकर जी रहे हैं। मेलबानी करेकर तुम सब लोग ये गाउं शुरू कर चले जायो, चले जायो, सुबह चले जायूने सरूर चले जायना। जो के पैस बढ़ता हूं, भगवान के लिए चले जाना, ठीक है, ना? ठीक है, छे, ये लोग कैसे जी रहे हैं, ये सुनकर हमें इतना बुरा लग रहा है, तो जो लोग यहां रहते हैं, उन पे भला क्या बिद्ती होगी? ज़ाई, हमें ये पता लगाना होगा कि ये सच है या सिर्फ इन लोगों का वहम है, अगर ऐसा किया तो हम इन लोगों को बचा सकते हैं, सुबहा होने दो, शायद हमारे लिए कोई अच्छा हो जाए, चलो सुझावाब, चलो सुझावाब, हाँ हलो अब तुम दोनों शराफत से सोते हो कि मैं शराबी को फिर से यहां पर बुलाओं प्लीज प्लीज चले सो जाते हैं रात को नीम कितनी कमाल की आई ना रेखा बोलो तुम्हें चाय चाही है कॉपी तुम्हें चाय हाँ जरूर यह लोग तो अभी तक नहीं गए भाई अच्छे चाय देना बढ़के बाबा ने कहा था ना कि तुम लोग आज सुबह ही चले जाना क्यों नहीं कहें आप इतना हमने सर्फ चाय मांगी है आपसे ए पकुड़े खाओगे गरम है रेखा ये लो तैंक यू ये लो लो मारिया उसे भी एक दे दो ये क्या भाया नमक मिर्च कुछ भी नहीं है ये तुम लोगों के लिए होगा पर हम लोगों के लिए नहीं है नमक खाने से हमें गुसा आएगा और मिर्चा खाने से विर्दा और इस गाओं में दोनों का ही काम नहीं है इसका मतलत इस गाओं में सब लोग ऐसा ही खाना खा क्या उसकी ज़रुवत नहीं है अच्छा सुनो अपने बच्चों को बुलाईए उन्हीं चॉकलेट देनी है मैंने कहा ना उसकी ज़रुवत नहीं है तुम ही रख लो इस गाउं में बच्चों की किलकारी सुने कई साल हो गए हैं बेटी तुम लोग तो समझ ही गए होगे मैया इस गाउं में समय बिताने के लिए टीवी या रेडियो कुछ भी नहीं है क्या सब कुछ है बेटा देखो हमारी टीवी की हालत आप लोग इक कालपनिक शक्ती से इतना जादा क्यों डरते हैं सब के उपर देवी शक्ती है आप उस शक्ती पर विश्वास क्यों नहीं करते हैं शेतानी शक्तियों से डरने वाले आप लोगों ने भगवान से क्यों नहीं प्रार्थ ना की भगवान, जहां तक हमारे गाउं का सवाल है, हमारे लिए तो भगवान भी गुंगा हो गया है यहां से सीधे जाओ, वहाँ पर मंदिर आएगा, वहाँ भगवान की हाला देखोगे तो खुद बखुछ चले जाओगी भी आपने जो कुछ भी खाया, उसका कितना पैसा हुआ मैं हाँ जोडता हूँ, तुम लोग चले जाओ यहां से भाईया, आप बहुत अच्छे हैं जाओ, सुनना, अब हम मंदिर जा रहे हैं ना, चलो अब हम मंदिर ही जा रहे हैं I have a monthly issue I'll manage, come यार, वो आदमी सही कह रहा था अगर भगवान की यह हालत है, तो इंसानों की क्या हालत होगी बेचारे इन भोले बाले अनपड़ लोगों को कोई अद्रिश्य शक्ती अपना शिकार बना रही है Hey, ऐसी कोई भी शक्ती नहीं है अगर ऐसी कोई शक्ती है तो में साबित करना होगा और तो और हमें उस शक्ती को काबू भी करना होगा जो हम करके रहेंगे Hey, क्या हुआ, क्यों चिल्ला रहे हुआ क्या हुआ, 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 क जलो जलो बागो जलो उमारे विदे जु़ल अबागो यतिको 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 अज़ इत्ता कुछ होने के बाद भी, ये लोग घाँओं छोड़ कर नहीं गए. है, तुम लोग क्या चाहते हो, इस घाँओं के लोगों की जान? पहले ही हम लोग अपने बहुत कुछ खो चुके हैं. सूपर यार सूपर सूपर आप बहुत अच्छा नाटक करते हैं आपने इसी तरह नाटक करके इन भोले भाले लोगों को बेवकूप बना रहा हूँ क्या हुआ आप लोगों से सच्चाई बरदाश्ट नहीं हो रही है कहते हैं कि दिल खोल के हसने से सारे रोग दूर हो जाते हैं पर यहां के लोग हसना भूल गये हैं मनोरोगी बनके जी रहे हैं डर के पॉईजन में सास ले रहे हैं ये लोग जुब करो तुम मैं भी देख रहा हूँ तुम लोग बहुत से बोल रहे हैं हमारे गाउं के बारे में यह हमारी परवाह करने वाले तुम लोग होते कौन हो तुम लोग यहां घिर किसके कहने पर आए हो पुलिस भी अकर आता है तो बढ़के बाबा से पूच कर आता है हमारे बढ़के बाबा को जुटा कह रहे हो जाओ निकलो यहां से ठीक है हम जा रहे हैं लेकिन आप लोगों को भी हमाम लोगों की तरह जीना सीख लेना चाहिए समझे आप लोग क्या देख रहे हो हमारा मतलब है कि आप लोग भी हमारी तरह खुछी से जीए भाईया क्या हुआ आप असना भूल गए है हम आपको हसना भी सिखा देंगे नहीं बेटा हमारे लिए हासकर अपनी जान खत्रे में मैठ डालो वो हम सब लोग देख लेंगे कम आन गाइस, लेट्स लाफ देखा हम कितनी देर तक हसते रहे लेकिन फिर भी किसी आत्मा या प्रेत ने हमें कुछ नहीं किया योगी, तुम लोग बहा रही हो लेकिन अभी हम लोग आपके गाउं में है, समझ गये? हसने के लिए कोई आप लोगों को मार रहा है ऐसी कलपना आप लोगों ने अपने मन में खुद ही पैदा कर ली है अगर पती पतनी खुश रहता है तो उत्तरा उनको मार देगी इस डर से आपने अगली नसल को पैदा ही नहीं होने दिया ये आखिर कब तक चलता रहेगा, बताईए हमें अगर हम जूट को साबित कर दे तो आप भरोसा करेंगे क्या का, तुम कैसे साबित करेंगे? आप सब लोगों के सामने इन दोनों की शादी करके आप सबी लोगों का डर भगाएंगे हम लोग ठीक है अगर उसके बाद ये जिन्दा रह गए तो हम सब गाँवाले तुम्हारी बात मानेंगे अगर कोई अन होनी हो गई तो हम उसके जिम्मेदार नहीं है ठीक है? चलो भाई, चलो एई, आगे आसे एई, ये इसने क्या था? हम दोरों की शादी हो रही है जानती हो हमारे शुप कारिय से ये गाउं बहुत खोश हो जाएगा इसलिए तुम्हें हां करने ही होगी ओ हो, लगता है ये प्लान तुम लोगोंने पहले ही बना लिया देखो ना, लड़की कितना शर्मा रही है जा याँ है झाल झाल यह बरबाद हो जाएंगे, हाँ, चलो, इन्हें कोई भी बचा नहीं सकता मुबारक हो रेखा, अब तुम घरेलू हो गई हो, चलो, सेल्फी लेते हैं जीजा जी, अगर यह फोटो फेस्बुक पर डाले तो लैक्स की भरमार आ जाएगी तु मुझे जीजा जी कह रहा है नहीं तो क्या, तुमने मेरी बहन से शादी जो की है सूपर यार, क्या बात कहीं बढ़के बाबा, बढ़के बाबा, क्या है अमें जो डर था, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ क्या कर रहे है, हाँ, बढ़के बाबा, अब तो आपको हमारी बात पर विश्वास है आपकी चुपी को देखकर तो लग रहा है जैसे अब भी आपको हमारी बात पर विश्वास नहीं है हमें विश्वास है हमें विश्वास है अहां हमें विश्वास है इन दोनों को जिंदा देकर हम सभी लोगों को विश्वास हो गया विश्वास हो गया, यह कहने से काम नहीं चलेगा हमें भी इन्हें बरोसा दलाने के लिए इसी तरह एक शादी करानी होगी यह क्या कह रहे हो? यह लोग तो बहर ही है इन्दिया कोई काम ने इसे लिए बेवकूफ ही कर रहे हैं। तुम भे इनके साथ मिलकर के बेवकूफ ही कर रहे हो हैं। जाओ, जाओ जाकर अपना काम करो। सही कहां। जाकर हम शादी करने वाले हैं। ये क्या वकवास कर रहे हैं। शाधी होगी... ... ... तुम लोग पढ़के बाबा के खिलाफ बात करें हो... ...जाओ अपना काम करो... चुप करो... ...ब आपकी मनमानी बहुत हो गई... ...चुप करो... ...ई... ...ई... ...तुम लोग उत्तरा के बारे में नहीं जानते हो... ... कुछ भी हो यार, हमारी वज़े से इस गाउं के अच्छे दिन आ गए, पता नहीं क्यों, ऐसा लग रहा है बड़की बाबा उनका मन बदल देंगे, अरे यार, अगर बदल देते हैं तो उनकी किस्मत है, चलो, सोने चलते हैं, ठीक है, सुबह शादी का बहुत काम है, हाँ रेखा, चलो, सोने चलते हैं, आज़ा, एए, एए, क्या कर रहा है यार, क्या है, भला, तुम उसके पीछे क्यों जा रहे हो, एए, ये मेरी बीवी है यार, सो, आम फैमिली मैन, क्या कहा, फैमिली मैन, अभी तक तुम बैचलर ही हो, रिखा डालिंग, येस डालिंग, तू, बाई डालिंग, सोजाओ, अब खुशी मिल गई तुझे, तुझे, नमस्दे, दोस्ता, ये शरावी फिर से आ गया, क्या चाहिए भाई तुझे, त कल के लिए लड़का रेड़ी है, लड़की भी रेड़ी है, ओके, इसमाल कैटेक, भाई, तुम मुझे परिशान मत करो, प्लीज, ओके, ओके, बात बात करो, खुदी बात जाएगा, जुब करके सोचा, एक्स्केजी मि, हेलो, निम्भु आचार प्लीज, जा बे, प्राद है ब्रादा, स्वारे, अजीब है, गुना है, अजीब आदमी है, सोजा, पुल देना, ये लो, लगातो, माला देना, पहना देती हो, पहना देती हो, पहना देती हो, चलो, अब देर हो रही है, आजा, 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 बेच्चा, थाले ले आओ, बेटा, तुम दोना अपने हाथों से मंगल सूत्र दो, ये पहना देगा, हम क्या से दे सकते हैं, आप अपने बाबा से देने के लिए कहिए ना, बला वो कैसे देंगे, वो तो नराज होकर बपना देगा, जाओ, रबा आशिरवाद दो, बस बस, पहले अउपने माता पिता से आशिरवाद लो, जाओ, पैर ये रचुभाद ले वयान आशिर्वार ले लौ आशिर्वार लेुट में सबहु है कुछ आपिछ आपर आपके अफिर सुकसिस आखिर हमने करी दिखाया हैं गॉपार्ड येस कि इतने इंतिसार के बाद शादी करने का अलगी मज़ा है यह लीजी आपके लिए दूद हिच्छा नाम के तांडव में जीने वाले पूरा संसार तुझे दिखाई नहीं देगा जो यह तांडव के मर्म को समझ जाएगा वो इस संसार में महान बन जाएगा देख लिया किसे ने मेरी बात नहीं बाने सब लोग इनकी बातों को मानकर इनका साथ दे रहे हैं तुम दे जो पाप किया उसके लिए बेचारे दो निर्दोंसों के जान चली गई अब यह क्या कर वस्ताने से क्या फायदा कि हम से कलती हो गई जो मर के वो वापस नहीं आएंगे तुमारी बात मानका जिनके बच्चे चले गए हैं उनको जवाब कौन देगा मैं तुम से पूछ रहा हूँ बोले तुम लोग कौन जवाब देगा कोई जवाब देगा अब ठीक है रहें बढ़के बाबा इनसे बात करने की ज़रुवत नहीं है इनकी जान लूँगा तभी मेरा गुसा शान्द होगा इने मारने से एक खूनी तमगा और लग जाएगा फिर इस पाप से कभी भी मुक्ति नहीं मिलेगी बेटा कम से कम मेरी बात मनो यहां से तुम लोग चले जाओ बाबा जी पहले तो हमें माफ कर दीजी है उटो उटो इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं हमें दुखी देखकर तुम्हें हम पर तरस आया हमारी मदद करनी चाहे लेकिन वो उल्टा ही हो गया नहीं बाबा हमारी सुहागरात हो जाने का हमने नाटक किया आगे मताना पीशे जाओ हम लोग जैसे कॉलिज में नाटक करते हैं वैसा यहां भी किया यह शादी भी उसी तरह रची गई अगर नाटक किया है तो इस लड़की के गली में मंगल सूत्र क्यों है है उतारो इसे उतारो लोगों के दिल से डर को भगाने के लिए हमने असा किया लेकिन ऐसा होगा हमने सोचा भी नहीं था अब हमें समस्य का समधान किये बिना इस गाउं से नहीं जाने वाले तुम भेट सा शुरू हो गया, क्यों? नहीं बाबा, इसका अंद करने वाले हैं इस दुश्टात्मा को रोकने के लिए किसी तांत्री के पास जाना होगा या किसी पुरोहित के पास जाना होगा हम कुछ भी करने को तैयार हैं बाबा उसका कुछ सा शान्त हो गया, तो सब ठीक हो जाएगा उसके लिए क्या करना होगा? उस दिन तुम लोगों का पीछा करते हुए आया था न बोजोगी उसके पास जाओ, तुम्हारे सारे सावल का जवाब मिलेगा अच्छा बाबाजी, हम चलते हैं हाँ, अब दुबारा मत आना जाओ रुक जाओ वही पर, कोई आगय नहीं बड़ेगा सुनो, इसी पागल ने हमको मारने की कोशिश की थी पताने ये आज क्या करेगा इसलिए मैं कहिती हूँ कि चलो यहाँ से भाग जाते हैं ए, मेरी बात सुनो, हमसे जो कुछ गलती होई है, उसको हमें ही सुधारना होगा कुछ भी हो यार, इस वक्त हमारे पास एक ही हल है और वो हल है ये बाबा हे, सुनो जैसे बढ़के बाबा ने कहा था हो सकता है शायद इसके पास सच में कोई होगा देखो वो जा रहा है, चलो उसके पीछे चलते हैं इस संसार में सब माया है, तांडव करने वाले तुझे ये बात समझनी होगी, अन्याय करने वाले हे, ये तो कोई शलोक बोल रहा है हम तो इससे पागल समझ रहे थे ये तो शलोक बोल रहा है इस संसार में सब माया है, तांडव करने वाले तुझे ये बात समझनी होगी, अन्याय करने वाले इस संसार में सब माया है, तांडव करने वाले तुझे ये बात समझनी होगी, अन्याय करने वाले कर दो दो कर दो कर दो राज कुमारी उत्तरा देविकी जेहो राज कुमारी उत्तरा देविकी जेहो राज कुमारी उत्तरा देविकी जेहो राजकुमारी उत्तरा देवी की जैओ! ए बुडिया, पूरा राज राजकुमारी उत्तरा देवी की जैजै कार कर रहा है और तू बैटी यहाँ पर सुपारी तोड रही है तू आखों से देख नहीं सकती है या कारों से सुन नहीं सकती है ए बेब कूफ, पहले अपने जबान को लगाम दे पूरा राज जिस राजकुमारी उत्तरा देवी की जैकार कर रहा है वो तेरे लिए राजकुमारी होगी लेकिन वो मेरे बेटे की बेटी है यानि के मेरी पोती ए बुढिया, नानी पोती की रिष्टदारी अपने घर में रखना राजकुमारी जब शेहर ब्रहण के लिए आए तो हर किसी को उठकर उन्हें प्रनाम करना होगा खड़ी हो जा क्या कहा तूने ए अहंकारी बुढिया, मेरे अंग्रक्षक पर हाथ उठाने के लिए उससे अभी माफी मांग उत्तरा, तुम जानती हो मैं कौन हूँ, मैं तुम्हारी दादी हूँ और मुझसे कह रही हो कि मैं इनसे माफी मांगूँ अरे जा यहां से अहंकारी नड़की पूहरो जानती हूँ राज कुमारी कुमारी जी उत्तरा राज कुमारी चीक, राज कुमारी उत्रा उत्रा मुझे चौड़ कर चलिए गहीं देखो उत्रा उत्रा मुझे छोड़कर कहा चली गई उत्रा जोड़कर उत्रा कि मैरी पोति कहा है वो मंदिर में है सुबा सुबा मैंने एक पुरा सपना देखा है चलो उत्रा अरे मेरी उतरा काचा लिगे यह अरे उतरा, उतरा उतरा, उतरा, आरे मेरी उतरा क्या हुआ नानी? मैंने एक पुरा सपना देखा है सपना देखा? हाँ तुम्हारे सपने में मैं आई थी? हाँ मेरे बच्चा तो बताईए मैं कैसी लग रही थी? राज कुमारी लग रही थी मेरे लाडो सब लोग तुम्हें प्रणाम कर रहे थे तुम घोड़े पर सवार होकर आ रही थी और मैंने तुम्हारा पान कर दिया इसे दुख से दुखी होकर तुमने आप भत्या कर लिया मेरी लाडो नानी, मैं तो आपके सामने खड़ी हूँ देखो अब आप सपने के बारे में सोचना बंद करिये, ठीक है? जब तक देवी मा मेरे साथ है ना, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं चल्द ही देवी मा का मंदिर बनवाना है यही मेरी इच्छा है नानी अरे बहां क्या कर रहा है, जब देखो शराब पीता रहता है करम पानी डाल दूगा तेरे उपर पागल कही का पांडे भाईया अरे आओ बेटा, आओ आओ नमस्ते भाईया तुम्हारे कारण इस गाउं को रोशनी मिलने वाली है इनके करण कैसे रोशनी होगी दिन में चांद की रोशनी राद को सूरज की रोशनी इन दोनों से ज़्यादा ये कौनशी रोशनी देने वाला है है, शराबी तु अपना मूँ बंद कर बेटा, तुम चाय पीओ ये लो, पागल कहीं का भाईया, आपके गाउं के बारे में अच्छी तरह पुष्टाज करने के बाद ही मैं यहाँ पर आया हूँ आपको ये लाइट अभी अजीब लग रही होगी लेकिन एक बार आदत पढ़ गई न तो इसके विना आप जीने ही सकोगे जिंदगी अधुरी लगेगी अरे भाईया, नमस्ते, नमस्ते बेटा, यही हमारे गाउं के बढ़के बाबा है इस गाउं का छोटा बड़ा फैसला सब यही करते हैं नमस्ते बाबा यह हमारे गाउं में लाइट वाइट लगाने आएं अच्छा अच्छा वो तुम ही हो बेटा बहुत खुशी की बात है अगर तुम्हें किसी चीज की ज़रूरत हो तो मुझसे आकर के मिलना मैं तुम्हारी मदद करूँगा ठीक है ठीक है चलता हूँ ठीक है भी यह सन इस गाम के लोग थोड़े जंगली हैं थोड़ा ध्यान र चाय के पैसे तो दे शर देंगे तो बात ऐसी है बेटा पहले हम लोग उस पहाणी पर रहते थे हमारे गाउं के बड़ों ने बात करके यहां रहने का इंद्रजाम किया अब हम सभी लोग यहां पर इंसानों की तरह रहते हैं हमें यहां बहुत अच्छा लगता है अगर य तुम्हारी समझ में नहीं आता मेरी बात क्यों नहीं बानते हो तब से कह रही हूं यह लड़की की आवाज कहां से आ रही है चलों चल कर देखते हैं मैंने जो कहा वो आपने सुना या नहीं सुना मैंने जो कहां अवाज जो झाल झाल आप पर ये हरे रंग की साड़ी बहुत अच्छी लगती है ब्लू कलर चाहिए या यलो कलर चाहिए तो मुझसे मत कहना, ठीक है मैं भी कैसी बेवकूफ हूँ, नजर का टीका लगाना भूल गई इस गाउं को किसी की नजर नहीं लगनी चाहिए जी करता है बस आपको ही देखती रहूं कितनी सुन्दर है आप मुकेश जी आए, सब लोग जल्दी आजाओ मुकेश जी आए, सब लोग जल्दी आओ हाँ, आजाओ, आजाओ सब लगों को कतार में खड़े होने के लिए कहओ हाँ, हाँ, जल्दी करो, खड़े आजाओ छलो, जलो जलो, लो गवाँ, यह लो बेटा यह लो ठीक है यह लो, यह लो यह लो बेटा भईया, यह आदमी कौन है? बेटा, मैंने उस दिन तुम्हें बताया था न, मुकेश जी के बारे में, याद है कि नहीं, ये वही है, हमारे गाउं के लोगों के लिए भगवान की तरह है, हर महीने आते हैं ये वो सब तो ठीक है, लेकिन सब इने पैसे क्यों दे रहे हैं? ब्यास के पैसे दे रहे हैं, क्या कह रहे हो भया, गाउं के बड़े आदमी है, आप सब के भगवान कह रहे हो, और ब्यास दे रहे हो, देखो, तुम उनके बारे में गलत सोच रहे हो, वो हमारे गाउं के लोगों को घर बनाने और कारोबार के लिए पैसे दे रहे हैं, असल घर की गायों के लिए एक दिन के चैरे के लिए भी काफी नहीं है, मालिक इने मत मारिये, माफ कर दीजे, सारी गलती मेरी है, मैंने उन पैसों से अपने लिए पाजेब बन वाली थी, तो तुम्हें काम करो, तुम जो पाजेव खरीदी हो, उससे पहन कर, मुझे मेरे बंगले पर आकर दिखाना, तब मैं तुम्हारा विश्वास करूँगा, ठीक है मालिक, जाओ, चलिए जी, नमस्ते मालिक, कैसे हैं आप, ए देख क्या रहा, पैसे ले, लओ, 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 नमस्ते मालिक, हाँ चलो, मैं तुमसे ब्याज लूँगा, इन्हें ब्याज का पैसा वापस कर, देलो, ये बताओ, अपनी पोती की शादी कब कर रही हो, ये तो कहती है, मंदिर बनवाने के बाद ही शादी करूँगी, अगर मैं मंदिर बनवा दूँ, तो शादी करोगी न, नानी, आप बात करिए, मैं मंदिर जा रही हूँ, ये क्या, तुम्हारी पोती बड़े गुस्ते में चली गई, वो हमेशा ऐसे ही रहती है, क्या करो, ओ अच्छा, ये कौन है, मुझे ऐसे क्यूं देख रहा है, अच्छा भाईया, चलता हूँ मैं, गाव में कहां-कहां बिजली लगानी ये देखना है न मुझे, बेटा, जल्दी से मेरे दुकान में भी लाइट लगा दो ना, ठीक है भाईया, भाईया, ये लड़की कौन है, ये लड़की, अपनी कलावती नानी की पोती है, इसका नाम उतरा है, भगवान की बहुत बड़ी भक्त है, जब हम लोग पहाड़ों में रहते थे थे न, तब इसके माता पिता को शेर ने मार दिया था, बेचारी, तब से क बया पर हम सब जी रहे हैं, बहुत खुशी की बात है, तो मैं सलोगा है, थेक है, थेक है, हाँ, कौन है वो, अच्छा वो, वो बिजली विभाग से है, हमारे गाउं में लाइट लाने आया है, पिजली लगाने आया है, दताती हूँ अब देखो इतने से काम के लिए साथ दिन लगा रहे हो, कब खतम होगा? कड़ तो रहा हूँ, पूरा हो जाएगा क्या पूरा हो जाएगा कह रहे हो अब भसेगा ये क्या, ये लड़की मेरे पीछे क्यूं पड़ी है? ए, ये लड़की मुझे देखकर हस क्यों रही है? तूने क्या किया? मैं मुस्कुराया था अच्छा, तो कनेक्शन दे दिया कैसा कनेक्शन? सब देखा है मैंने क्या देख लिया? थोड़ी दिर में गाउं के पंचात के लोग आ जाएंगे समझे? जल्दी नहीं है, तुम आराम से काम करो चलेगा कहां भाग रहा है? अभी बताती हूं अरे भागो अरे बापरे अरे बापरे, ठक गया एक लड़की को देखकर मुस्कुराना इतना बड़ा गुना है क्या? क्या देखा? अच्छी लगी? तुम्हें मुस्कुराया इसमें गलत क्या है? सर, बहुत सांस फूल रही है हाँ, बहुत ज़्यादा फूल रही है अरे बापरे माफ कर दीजिए क्या आपको देखकर जरा सा मुस्कुराने पर आप मेरा पीछा क्यों कर रही हो? मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है गाउ में किसी से मत कहिएगा प्लीज, कोई कह रहा था कि पंचायद बुला लेंगे तभी इतना डर रहा है अच्छा तुम वही करोगे जो मैं कहूंग बोलिये न, गिर कर माफी मांगो नहीं नहीं, वो सब नहीं करना मंदिर में भगवान के लिए लाइट लगानी पड़ेगी इतनी चोटी बात मैं मंदिर में लगा दूँगा लेकिन पैसे मत मांगना अरे नहीं, ये तो सरकार की चरब से आपकी मदद है वैसे तो गाउ में बिजली तो लगानी ही है मुझे, लेकिन आप कह रही है तो मैं मंदिर में लगा लूँगा मेरे कहते ही तुम मान गए उसके लिए शुक्रिया अरे, इसमें कौन सी बड़ी बात है उतना तो चलता है आपको मैंने उसी दिन देखा था कि आप भगवान को कितना मानती है मुझे, तुमने देखा था, कब? मैं जिस दिन इस गाउ में आया था न उस दिन आप देवी को साड़ी पैना रही थी एकदम सूप पर आपने तो भगवान से ही दोस्ती कर रखी है मैं और देवी मान गहरे दोस्त है वैसे उस दिन आकर बात कर सकते थे क्यों नहीं की तुमने? वो बात ये है कि मैं इतनी जल्दी किसी से बात नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे अकेले रहने की आदत हो गई है इसका मतलब है तुम्हारा कोई नहीं है मैं एक अनात हूँ मेरी बात से अपना मन दुखी मत करना मुझे माफ कर दो अरे ऐसी कोई बात नहीं है ठीक है अब मैं चलती हूँ अचा ठीक है मंदिर में लाईट लगा दोगे न अहां लगा दूँगा ठीक है नमस्ते नमस्ते जी देखने में भी बहुत सुन्दर है और बरताओं में भी गनेशा क्या हुआ अरे आपको नहीं बस ऐसे ही बाई टाटा नमस्ते अच्छा तो यहीं पर लाईट लगानी है सही कहा रात में देवी मां अंधेरे में ही रहती है उनके लिए लगाने को कहा ठीक है अच्छा लगा देंगे सुनो मनी तुम दो फिट का गहरा गड़ा खुद कर पाइप कटो और कनेक्शन लगा दो शिवा तुम सिड़ी लगा कर उपर चड़ो चलो जल्दी काम पर लग जाओ देख लिया क्या ए जल्दी काम खतम करो यार भूख लग रही है खाना भी खाना है येलो चाय आ गई देदो येलो चाय येलो मनी चाय पी हाँ हाँ भईया येलो चाय पी लो बस बस हो गया तुम सब सामान ले कर चलो और सिड़ी वी उठा लो चलो अरे मा लाइट लग गई लाइट लग गई मा तुमारे लिए लाइट लग गई तुम्हें पता है आज मैं कितनी खुश हूँ लाइट लगाने वाले इन हाथों में सोने का कड़ा होना चाहिए तुम्हारी इच्चा मैं पूरी करूँगा ये लो पहना दो अरे मैं तो बस मजाग कर रही थी मैं इतनी भी अमीर नहीं हूँ चाहो तो मैं एक तौफा दे सकती हूँ उसे तुम कभी नहीं भूलोगे ठीक है दे दो तो पहले आखे बंद करो अच्छे से आखे बंद करो सुनो मेरे घर आकर मेरी नानी से मेरा हाथ मांगोगे कौन मैं तुम डर क्यू रहो मैं हूँ ना मैं सब संभाल लोगा ये बात है तो मैं आऊँगा ए गाड़ी रुको ए कौन है ये भाईया ये हमारे गाव में बिजली के खंबे लगाने आया था बिजली का खंबा लगाने आया था और मेरी उत्रा की दिल में जगर बना रहा है ए जीप निकाल दोनों का अभी मार के उड़ा देता हूँ मैं भाईया सरकारी आदमी है लेकिन कुछ भी हो उत्रा आपकी ही है अरे मैं पता लगाता हूँ ना चलो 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 नानी, खाने में ना तीखा थोड़ा कम डालना तुम्हें स्वात का तो पता नहीं चलता लेकिन मुझे पता चलता है नानी नानी कहां हो बोल क्यों चिल्ला रही है बोल क्या बात है मैं अच्छी तरह से सुन सकती हूँ वो आ गए है नानी वो कौन नाम तो बता अरे मैं एक बार कहने से समझ नहीं आता समझ नहीं आया, तभी तो पूछ रही हो चलो नानी बताती हूँ, चलो आओ बेटा, आओ आओ आओ, बैठो बैठो ना, बैठ जाओ ना मंदिर में तुमने विजली लगा दी मेरी पोती ने बताया मुझे अब मैं तो बस इसकी खुशी के लिए जिन्दा हूँ लेकिन इसे तो भगवान से फुर्सत ही नहीं मिलती मैं उसी भगवान से प्राहतना करती हूँ कि इसके लिए कोई अच्छा लड़का भेज़ दे नानी, मैं यहाँ अपसे उत्तरा का हाथ मांगने के लिए आया हूँ देवी मा क्या आशिरवात से मेरी पोती तुम्हें पसंद करने लगी है मैं कैसे मना कर सकती हूँ बेटा यह बताओ बेटा, तुम्हारे नाते रिष्टेदार सगे सम्मन्दी है ना ठीक है, मैं अनात हूँ इसलिए सब लोग मुझे लड़की दिने से मना कर देते हैं ऐसा मत कहो बेटा तुम सरकारी रोकरी में हो, मैं मर भी गई तो तुम मेरी पोती का अच्छा ख्याल रखोगे ना तुम दोनों की शादी का चल्दी इंतिजाम करती हूँ मैं तुम तक खुश हो ना बेटा बहुत खुश हो नानी तुम जाकर तयारी करो चलता हूं नानी, बाद में मिलते हैं मेरी राजकुमारी को राजकुमार मिला है भाया, वो बड़िया उतरा की शादी उस बिजली वाले से कराने वाली है मैंने उसी दिन कहा था कि दोनों को जीब से कुचल कर मार देते हैं अब देखो, उनका अंतिम संसकार नहीं शादी हो रही है ऐसा मैं होने दूँगा, कभी भी नहीं होने दूँगा मैं वो सरकारी आदमी है, उसे कुछ हुआ तो बड़ी मुसीबा तुझाएगी ये, ये मुकेश जानता है कौन सा काम कैसे करना है समझे ये क्या बाईया, मुकेश तो महीने की शुरुवात में आते हैं आज कैसे आ गए, होगी कोई बात, मुझे नहीं पता एः, गाओं में जाकर बढ़के बाबा को बुला कर लाओ जल्दी गाओं में जाकर सब को बुला करने क्या आओ ठीक है, जाओ मुकेश मालिक आए है, सबी लोग आ जाओ चलो चलो सब लग जल्दी करो, आजाओ, आओ, आओ मुकेश मालिक आए, चलो आओ, मुकेश हराभी, रुट अबे ब्योर्ड, चलो आओ, उस समझ में गा रहा है कि लगता है मुगेशी भी सुबह सुबह लगा कर आ गए चुपका शराबी महाप करना मैंने भी लगा रखी है बेटा बेटा आई आई ये गाउं के परधान तुमने मेरे मूँ पे कालिक पतवा दी तुम ये कैसी बात कर रहे हो बेटा ऐसा क्या हुआ है उने के लिए बागी क्या रह गया है तुम लोग मुझे इज़त मत दो कोई बात नहीं लेकिन तुम लोगों की भलाई के लिए मेरे पिता से हमें छुटकारा दिलाकर इंसानों की तरह हम लोगों को यहां लाकर आपके पिताजी ने बसाए था हम सब के भगवान आपके पिताजी ही थे बेटा उन्होंने जीते जी यही किया और उनके जाने के बाद तुम इनकी इच्छा पूरी कर रहे हो हम आज भी आपको भगवा लोगों को पता हैं तुम तो गाउं के परदानों तुमें भी दो पता होगा उस बुडिया कलावति की पोति उत्रा इस गाउं में जो लाइट लगाने आया है ना उससे शादी करने वाली है मतलब प्रेम विवा और तलीयूग आ गया है कुझे देख करे मुझे शाख हो जंगलों में जानवरों की तरह रहने वाले तुम लोगों को, यहाँ पर बसाने वाले, मेरे पिता जी के आत्मा को कैसे शांती मिलेगी, बताओ मुझे, मेरे पिता जी ने तुम लोगों के लिए बहुत कुछ किया है, अगर आज इने छोड़ दिया, तो कल कोई दूसरा उसके बाद कोई तीसरा आएगा, धीरे धीरे तुम लोगों का अस्तित भी खतम हो जाएगा, सोचा था वो लड़की खुछ रहेगी, लेकिन मुझे नहीं लगता यह होने देगा, तुम चाहते हो कि तुम खतम हो जाओ, बेटा, ऐसी नौबत इस गवाँ में कभी नहीं आ एक कलावती, कलावती, नमस्ते पीशे, एक कलावती, बहर आओ, आए आए, एक साथ सब लोग आज कैसे आ गए हैं, गाओं पर मुसीबत आए तो सब को एक साथ ही आना पड़ता है, मुसीबत? क्यों कलावती, मुँ ऐसा बनाए जैसे कुछ जानती नहीं है, तुम दोनों ही सारी मुसीबत की जड़ हो, सुना है तुमारी पोती के शादी हो रही है? हाँ, मैंने कल ही फैसला किया है, बताने ही वाली थी सारी बात तुम लोगों को, हम लोग तो आ गए, लेकिन बेजज की बात मानी होगी, जब मेरे पधी परधान थे, तब वही तुम लोगों की समस्याओं का समधान क्या करते थे, आप समस्या वो नहीं है, वो लड़का किस जात का है, इंसान है वो, जाती क्या है उसकी, इंसानियत उसकी जाती है, बहुत बोल लई हो, हमारे गाउं का एक न बोलो जवाब दो हमें अगर वो यह सब जानता है तभी हम में से एक है हमारी जाती का है यहां इतने लोग खड़े हैं जो भी तुम्हें पसंदो बता दो अब हम भी शादी करवा देंगे यहीं पार समझ गई मुझे कोई अतराज नहीं है मैं तही है आरा चुपकर्चे बीड़े पूरे गाउं ने मिलकर फैसला ले लिया कि मेरी शादी नहीं होगी लेकिन मेरा फैसला भी बांकी है तुमने वो कह रही है कि मुझे शादी करेगी यह जात पाद धर्म के पागलपन में पढ़ने वाले अगर आपके खिलाफ जाकर शादी करूगी तो मुझे गाउं से निकाल देंगे आप लोग अरे आप लोग मुझे गाउं से क्या निकालेंगे मैं खुद ये गाउं छोड़ दूगी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कल मंदिर में मेरी शादी होगी अगर अपनी इज़त प्यारी है ना तो वहां पर मत आना मेरी देवी मा है ना मेरे लिए वही काफी है चलो ना चलो सुनो मेरी बात देखते हैं कैसे होगी शादी सुनो कलावती कलावती पूरा गाउं खिलाफ हो जाए फिर भी उतरा की शादी मैं कराऊंगा हा वह बाहर घ्टो सोलो से हा dolphins को बाला घ्टो उतका उिंवस्वेत्टो नाशर है उति मत था आद्जोあの हे देवी मा, तुम्हारे आशिरवाद से मेरी पुती की अच्छी तरह शादी हो गई नहीं मालिक छोड़ दीजी मालिक उसे चोड़ दो तू कहां जा रही है तू मेरी है किसी ओर को कैसे ले जाने दूगा मैं हाँ उत्तरा ठोड़ ऐए चोड़ूए उत्तरा यहांसे भागजा उत्तरा जाओ उत्तरा बागजाओ उत्तरा ने भागजाओ क्यों बे बीज हम डाले पोधे को हम सीज़ कर जब पेड बना कर फल देने का समय आता है तो तू आकर उस फल को तोड़ लेना चाहता है ऐसा मैं कभी नहीं होने दूँगा मेरी इज़त के लिए मुझे एक साड़ी दे दीजिए ची तेरी कैसी इज़त जा यहां से दीदी मेरी इज़त बचाएं अरे जा जा निकल यहां से मासी मेरी मदद करिये जायो जाओ जायो आब तो मेरी मदद करिये अरे मैंने कहा ना चल್ जायstr यहां से पूरे गाओं की इसता खराब कर दी तूने क्या हुआ उत्रा गाओंवालों से मदद मंग रही थी हाह कोई भी मदद नहीं करेगा मेरे सिवा, मेरे दिल की बात समझो कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूं, तो उससे शादी करना चाहती थी न, जिसे मैंने मार दिया, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, मेरे साथ चल, तुझे रानी बना कर रखूँगा मैं, चल, अगर तुम्हें मुझे हाथ भी लगाया, तो मैं तेरा सर तोर दूंगी समझ गया, तुझे अभी मारा हा, तुझे अभी तक नहीं म रहा हां? सब लोग कान खोल कर सुनलो, मेरे यहां से जाने के बाद अगर किसी ने इसकी मदद की तो तुम्हारे घर की ओरतों का भी यह्य हाल होगा, मैं तुम लोगो का भगवान हूँ, मुझे राक्षस मत बना देना समझे हैं क्या? तुम्हें कुछ नहीं होगा, गोगोल, कुछ नहीं होगा तबहे। गोगोल, नहीं, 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 गोगोल दादी, दादी, सुन्हें, मेरी मदद करिए अगर मैंने तुम्हारी मदद की तो मेरी भी हालत ऐसी हो जाएगी, जाओ यहां से कोई तो मेरी मदद करो, मेरे पती की जाहाँ चली जाएगी, मदद करो तुझे इस गाउ में कोई भी मर्द नहीं दिखता था, बस यही एक मर्द दिखता रहा तो यह स्वामी मेरी मदद करिए, स्वामी जी मेरी मदद करिए, मेरी मदद करिए, अरे मेरे पैर छोड़, इन हादों से मैं तरह इलाज करूँ, उस दिन तो बड़ी-बड़ी बात कर रही थी, इन गाउवालों को तो खुद दूर कर रही है, अब यही गाउवाले तुझे अपने झाल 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 हुआ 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 है हुआ हुआ है बोलो मा मेरे साथ इर्जब क्यों हो रहा है तुम्हारे इजब चुपाने के लिए रंग बिरंगी साडिया पहना कर मैं खोश होती थी लेकिन तुमने मेरे इजब को बचाने के लिए कुछ भी नहीं किया मा क्यों कुछ नहीं किया तुम्हें चीक है मा मेरी इजब गई तो कोई बात नहीं है लेकिन मेरे निर्दोश पती की जान ऐसे तुम नहीं जाने तो मा कि इनकी जान बचा बस पुथर की बूरत बनी रहोगी क्या अब मुझे विश्वास था कि तुम मेरे साथ हो मा अगरी साथ में साथ रहोगी पर मैं गलब नहीं तुमनी मेरे साथ छोड़ा सुनियो जी गोकुल गोकुल नहीं तुमने मेरे साथ छोड़ दिया मा तुम खून की प्यास ही हो गई हो प्यार करने वालों से ऐसे बदला ले रही हो तुम मुझे क्यों जिन्दा छोड़ा है तुमने मुझे भी मार दो प्यास मुझालो अपनी ये लो मा आज मैं तुम्हारा रखत अभी शेक कर देती हूँ अरे मेरी बच्ची ये तुमने क्या कर दिया अरे मेरी बच्ची अरे मेरी बच्ची अत्रा ये तुने क्या क्या ना ने मा ने खोन मांगा इसलिए दिया और जब यही नहीं रहे तो फिर मैं किसके लिए जियोंगी इसलिए मैं भी लेकिन ऐसा करने वाले को उस मुकेश को और इस गाउवालों को नहीं छोड़ूंगी मैं जैसे मैं मर रही हूं वैसे ही ये लोग अब भी मर जाएंगे उत्रह नहीं छोड़ेगी नहीं चोड़ेगी उठालो मा अ ए बढ़के बाबा तूने इस हाथ से इलाज करने से मना किया था ना आज के बाद तू किसी का इलाज नहीं कर पाएगा ए तूने मुझे साड़ी देने से मना किया था ना आज के बाद तू जिंद्गी भर साड़ी नहीं पहन पाएगी अबगवाँ, नहीन आई बज़ जो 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 एसा बनकरा डर्वे की कौन जरुरत नहीं है ये उत्रा ही है, वो यही है वो इस गाउ को छोड़ कर कहीं नहीं जाएगी नानी, इसका अंत क्या है? इस गाउ के लोगों को कभी मुक्ति नहीं मिलेगी उन्होंने उत्रा के साथ जो अन्याई किया हम उसके लिए बहुत दुखी अब तो उसकी आत्मा को शांती मिल जाए अगर वो लोग चैन से रहना चाहते हैं तब मेरी पोती की मौत के कारण को इस गाउ मिलाना होगा उसके बाद ही वो इस गाउं को छोड़ पाएगी नानी, कौन है ये? मेरी पोती उत्रा क्या कस्मात मिर्थियों के कारण वो आत्मा बन गई है लेकिन वो इस गाउं की सीमा को पार नहीं कर सकती है इसलिए उसे यहां लाना होगा तब ही उन लोगों को तुम्हारे जर्ये मुक्ती मिल सकती है आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिये नानी, हम है ना जिस मुकेश को आप अपना भगवान समझते है असल में आपकी इस हालत का कारण वो ही है अगर आप चाहते हैं इस गाउं में किसी और की मौत ना हो तो उस मुकेश को इस गाउं में आना ही पड़ेगा अगर मुकेश को उत्रा के हवाले करने से हम खोच राए सकते हैं तो हमें ऐसी कुछी नहीं चाहिए बाबा, मुकेश के पिता जिने पूरी जिन्दगी इस गाउं की भलाई के बारे में सोचा लेकिन मुकेश अच्छा बनने का नाटक करके आपको बेवकूब बना रहा है इस गाउं के सौ अच्छे लोगों को जिन्दा रखने के लिए मुकेश नाम के बुरे इंसान को मारने में कोई हर्ज नहीं है आपने महा भारत और रामायन पढ़ा नहीं है सुना भी नहीं है क्या देव और असुर में पाप पुनि में फरक नहीं पता आपको ऐसे लोगों पर दया किस के लिए मुकेश कहा है बताईए जबसे हम इस गाओं में आए है न्यूस पेपर, रेडियो, टीवी कुछ नहीं है हमने खुद को पूरी दुनिया से लग करके आप लोगों के लिए समर्पित कर दिया है आप लोगों की भलाई करने का सोच रहे हैं बताईए मुकेश कहा है बताईए भी कहा पर है मुकेश बोलिए लग, बोलिए लग, बोलिए लग, तुम जो सोच रहे हो वो बात नहीं है मेरे लोगों ने जो दुख सहे हैं वो काफी है कम से कम अब तो वो लोग खुश रह सकते हैं मैं बताताऊं कि मुकेश कहा है आप लोग कौन हैं सुनिए, हम लोग मुकेश जी से मिलने आए हैं वो तो यहां नहीं है, आप लोग किस काम से आए हैं हम स्टूडेंट्स हैं शेहर में पढ़ते हैं यहां के बारे में रिसर्च करने आए हैं उनसे पर्मीशन लेने के लिए दस तकत चाहिए बचाने के लिए डर के भागते फिर रहे हैं लेकिन छिपकर जिन्दगी जीने जैसा ऐसा कौन सा उन्होंने अपरात किया है पढ़ाई के सिलसले में यहां आए हो बेकार की बातों में मत पढ़ो लड़की हो तो बता रही हूँ उस इंसान से बच कर रहना हम अपनी रक्षा कर लेंगे माडम सर कोई दिर ने रहे है कौन है आप लोग मुकेश जी से मिलना था वो यहां पर है किसने बताये तुम्हे सर हम उनके घर गये थे उनकी पत्नी ने बताये कि वो यहां है प्लीज दर्वासा खोले ना चीक है आए अंदर आए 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 भाईया एए कौन है लोग सर वो हम लोग आप से ही मिलने आये थे पर मुझ से क्यों मिलने आये हो सर हम लोग कॉलेज स्टूडेंट हैं हम लोग जंगल के बारे में रिसर्च कर रहे हैं प्रोजेक्ट सम्मिट करना है, हमें आपकी मदद चाहिए मैं तुम लोगों की क्या मदद कर सकता हूँ इस जंगल में जाकर रिसर्च करनी के लिए आप अपने किसी आदमी को भेज सकते हैं आप मुझसे मदद मागने आयो हो तो भला मना कैसे कर सकता हूँ यह बताओ कि जंगल में कितने दिनों तक शोथ करना है दो तिन दिन में हो जाएगा सर वैसे रुके का हो पास के किसी होटल में सर मेरे होते हुए तुम लोग कहीं और यहीं ठैर सकते हो इसे अपना ही घर समझो थैंक्यू सर वैसे आज मेरा बर्थडे है मुझसे कोई भी कुछ मांगेगा न तो मैं मना नहीं करूँगा अगर तुम फोरेश्ट देखना चाहते हो तो यह ले जाकर तुम्हें दिखा देंगे आज रात को मेरी बर्थडे पार्टी है तुम सब जरूर आना ठीक है तुम सब जरूर आना ठीक है? यह यहां कैसे रहता है? लगता है जरूरत की सभी चीजों को मंगवा कर यहीं पर मज़े कर रहा है वहां इसकी पतनी इसकी लंबी उम्र के लिए भगवान से प्रात्ना कर रही है और यहां पर यह रंगरलिया मना रहा है यार सुनना अगर प्लैने काम नहीं किया ना तो प्लैन बी ठीक है यह प्लैन ए प्लैन बी क्या है? हमें भी बताओ इसके बारे में प्लैन ए उसकी गर्दन पर चाकू रख कर उसे उठा कर ले जाना तो प्लैन बी क्या है? प्लान बी न, तुम तीनों को दिखा कर उसे मधोश करके ले जाना तब तो प्लान बी ज़रूर काम आएगा ए जल्दी चला रुकेश भईया, रुक गईए यहां आपको नहीं जा रहा है, वहा ले जा रहे हैं ये वरूर्पुर ले जा रहे हैं, गाड़ी रोखने के लिए कहिए भईया जहां मैं आना नहीं चाहता था, वहीं तुम लोग मुझे लेकर आ गया हाँ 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 कि एड़ करे के जिए इज प्रवकरी लेमेडर करी लेमेडर लेमेर कर दो कि एड़ी करे कें ले सावश लेमेर का लेमेर करे लेमेर कर प्रेंगा सिरस कि डुड़ी फuis फफ्रेंट कि और दो कि बति 시 वो कि पा पाल कि वा ऩिर अ अ कि तो कि ज हुआ कि वा आओाफ एफुड़े मुख़े 1 पने पने आपारे दोलेके इंदद inventory आपेता हीज़े ृपिंद has इंद क्मृ के है और मेर्िा आए इंब केन में दो ओेंगे Jew Staat कि नाथ को कि उआ डिया कि आ प्रिबस्य से हुन कि जी आनल किा उड्स कि अुई कि अ立ू कि अभ्स कि नाज healthy कि आsent कि युञडर ए मा, मैं तुम्हारी बेटी हूँ, मुझे अंदर क्यों नहीं आने दे रही, भूल गई क्या? मा, मुझे अंदर आने दो उत्तरा, अब तुम्हें का आत्मा हो ये भूल गई हो, कि कोई भी आत्मा मेरी सीमा पार करके यहां नहीं आ सकती है तुम ये बात जानती हो ना? उसका स्वरूप है बस इसी करण से, वो दोष्ट मंदिर में आ सकता है और मैं नहीं आ सकती, बस इसलिए क्योंकि मेरा स्वरूप नहीं है ना समझी की बात मत करो, अगम विधी के अनुसार और शास्त्रों के अनुसार तुम्हारे जैसी प्रेत आत्माएं मंदिर में नहीं आ सकती तुम मेरा चेहरा भी नहीं देखना चाहती हो मैं इतनी लाचार हो गई हूँ इसलिए छिपकर बात कर रही हो मा और बेटी के पवित्र रिष्टे की लाज रख और सामने आकर बात करो सामने आओ मा जब तुम पत्थर थी तब से तुम्हें छुआ है नहलाया है साड़ी पहनाई है बिंदी लगाई है खूल भी चड़ाए है लेकिन आज तुम्हारे सामने खड़े होने में मुझे शर्म आ रही है तुमने मनुष्य रूप में जो मेरी सेवा की थी उसके फलस्वरूप ही तुम एक आत्मा होने के बाद भी मुझे देखपा रही हो नहीं मा तुम बदल गई हो तुम पहले जैसी नहीं रही बदली मैं नहीं तुम हो इस बात को समझो तुम बताओ तुम क्या चाहती हो मुझे उसका उगवध करना है बहर भेजो उसे अपनी जान बचाने के लिए वो मेरी शरण में आया है उसकी रक्षा करना मेरा कर्तव्य है समझो उसकी पत्मी अपने सुहाग की रक्षा के लिए वरत रख रही है मुझे पर विश्वास करती है उस विश्वास की रक्षा करनी है इसका मतलब मेरा सुहाग लूटने वाले की पत्मी का सुहाग बना रहे। तुम यही चाहती हो है ना? ये कहां काने आया है मा? तुमने भी तो इस गाउं में शादी करने वाले को न विवाहितों को मारा था। क्या वो निया था? बताओ उत्तरा! आज तुम्हें जितनी चंता उनकी हो रही है, अगर मेरी उतनी चंता की होती, तो आज ये मेरा हाल नहीं होता, मैं आत्मा नहीं बनती, मुझे इस मुकेश से तुमने क्यों नहीं बचाया, तब तो पत्थर की मूर्ती बनी रही ना? तुम्हारे पती की मृतियू विधान था, मुकेश निमित मात्र था, तो इस मुकेश की मौत की विधी तुमने मुझे क्यों नहीं बनाया? भाग्य का फैसला तुम या मैं नहीं कर सकते उतरा, मारकंड के भाग्य के मताबिक उसे लेने जब यम्राज आये थे, तो उसके भाग्य को बदलने वाले भगवानी थे, ये बात तुम भूल गई? जब शरणा गती के लिए मारकंड जए, प्रभू के चर्णों में आ गया, तो उसकी रक्षा करता ब्य है, बुराई करने वालों के साथ अगर तुम भलाई करती रहोगी, तो तुम पर विश्वास कौन करेगा? दूसरों पर विश्वास करने वाला, खुद पर विश्वास करने वाला, भगवान पर नहीं करता? सब कुछ त्यागने के बाद, जो प्रभू की शरण में आता है, प्रभू उसकी ही रक्षा करते हैंगा? जान बचानी के लिए अगर ये यहाँ पर दस दिन बंद भी रहेगा, तो भी खाना पिना खाए बिना मर जाएगा। इससे अच्छा तो ये होगा कि इसकी मौत मेरे जैसी पती व्रता औरत के हाथों से हो। मैंने कहा उसे बाहर बेजो। ऐसे सोच क्या रहे हो मा, नरकसर के वद से पूरा संसार खुश हुआ था। आज इस मुकेश की मौत से पूरा का पूरा गाउं खुश हो जाएगा। जहां रहती हो वहाँ के लोगों की खुशी का कारण बनो मा, उसमें दीवार मत बनो। तुम्हारा ये सोचना गलत है कि मैं अपने भगतों को कश्ट देती हूँ। मैंने उन्हें समझने का एक अफसर दिया, बस इतना ही। तुम्हारा अफसर किसी को नहीं चाहिए, अब तो बस लोगों को मुकेश की मौत चाहिए। उसका वध हो, इसलिए ये बच्चे, जिनका इन सबसे कोई सम्मन नहीं, बड़ी मुश्किल से यहां तक लेकर आये हैं। चाहो तो खुद देख लो। तुम्हारी बातों का निरादर करके पाप की भागी नहीं बनना चाहती। तुम्हारी शरन में जो आया है, उसे तुम असहाए मत छोड़ो मा, उसे अभी बाहर भेजो। तुम्हारे मंदिर में नहीं आऊंगी लेकिन एक वचंदो। कि तुम मेरी शक्ति को नहीं रोकोगी मा, मेरी शक्ति को आगे बढ़ने दोगी। मैं तुम्हें वचंदेती हूँ। कि जला टक्ति को एके बादी हूँ। कि प्या झाल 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 देवी मा, आज तक इस गाओं के लोगों ने कस्ट सहे हैं, वो इंट के लिए बहुत हो गया, मैं चाहती हो कि अब सब लोग खुश रहें, जै देवी मा हमें जो एक्सपीरियंस मिला है वो बाहर की दुनिया को नहीं पता चलेगा इस अनुभो को हम कभी भी बुला नहीं पाएंगे, और तो और अपने कॉलेज के दोस्तों से चिपा भी नहीं सकते हैं कहना क्या चाहते हो? मेरा मतलब है की हे, ये बिना बता है कैसे किया? क्या बात है, ये तो सच मुश कमान हो गया हमें बिना बता चले, ये तुमने कब किया? दैक्स, विष्णू हाँ?